हम Assam बोर्ड के HS 1st Year का जो English का पेपर है उसका सिलेबस देखेंगे, उसको डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि कैसे क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं AHSEC अगर सर्च करता हूँ तो Assam हायर सेकेंडरी बोर्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो मुझे मिल जाएगा। यहाँ पे इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मेन्यू पे मैं जाऊँगा और यहाँ पे सिलेबस अगर मैं ढूंढूँ तो एकेडमीज़ में यहाँ पे देखिए सिलेबस मुझे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो मेन पार्ट है यानी कि नोटिस बोर्ड जो है यहाँ पे मिल गया है मुझे। और यहाँ पे नीचे देखिए कहाँ पे है all syllabuses for HS 1st Year, यहाँ पे देखिए इसको क्लिक करते ही डाउनलोड हो जाएगा। सॉरी डाउनलोड नहीं होगा, मतलब ऑप्शन आ जाएगा सारे सब्जेक्ट्स का। जहाँ पे एक नंबर पे देखिए English कोर है तो इस पर क्लिक करूँगा तो डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पे मेरा। तो ये डाउनलोड हो गया है और देखिए मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये है HS 1st Year के English का सिलेबस। तो देखिए डिस्कस करते हैं इसे क्या है, सेक्शन बाय सेक्शन हमें यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए सेक्शन ए पे क्या है, two unseen passages with variety of questions including 5 marks exclusively for vocabulary such as word formation, inferring meaning. तो दो अनसीन पैसेजेस आएंगे। अनसीन यानी कि जो चैप्टर्स होंगे आपके किताब में, English किताब में, वहाँ में से नहीं आएंगे, कुछ अलग से आएंगे। और वर्ड फॉर्मेशन यानी कि आपको दिया होगा कोई भी मान लीजिए वर्ड और उसका आपको मतलब बताना है, या फिर किसी चीज़ का मीनिंग दे दिया जाएगा आपको, आपको बताना है कि ये जो मीनिंग आपको दिया हुआ है इसका रिलेटेड वर्ड निकालिए आप पैसेज में से। तो ऐसे थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन पूछ सकता है। और यहाँ पे देखिए factual passages, instructions, descriptions, reports और discursive passages involving opinion, example arguments और परस्यूएसिव। तो जो पैसेजेस आएंगे वो कुछ डिस्क्रिप्शंस भी हो सकते हैं। मान लीजिए किसी चीज़ के बारे में आपको दे दिया है, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर के बारे में एक पूरा डिस्क्रिप्शन है, वहाँ पे से आ सकता है, वैसा कुछ पैसेज आ सकता है। या फिर आर्ग्यूमेंट भी आ सकता है, जैसे कि मान लीजिए साइंस ये एक वरदान है या फिर श्राप है, ऐसे जो भी टॉपिक्स होते हैं ना तो उनमें से कुछ भी आ सकते हैं। आपको वैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, थोड़े से घुमा फिरा के भी पूछे जाएंगे और थोड़े से नॉर्मल टेक्स्ट के क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। तो इन शॉर्ट आपको थोड़े से घुमा के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनके लिए भी आपको तैयार रहना है और नॉर्मल क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहना है, प्रैक्टिस करना है आपको। अब देखिए यहाँ पे सेक्शन वाइज दिया हुआ है, अनसीन पैसेजेस तो होगा। यहाँ पे देखिए short answer type questions to test local, global and inferential comprehension. तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस आपको पूछेंगे, छोटे क्वेश्चंस होंगे। और लोकल कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है जो टेक्स्ट है उसी में से आपको आंसर मिल जाएगा। ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है जो टेक्स्ट है उसको थोड़ा सा आपको मतलब समझना पड़ेगा। ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है कि जो टेक्स्ट है उसका आपको मीनिंग समझना है, उसे समझना है, उसके बाद यहाँ से आप लिख सकते हैं आंसर। और इनफेरेंटियल कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है कि जो ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन है यानी कि जो मतलब आप समझते हैं उसको समझने के बाद भी थोड़ा और समझना चाहिए। यानी कि दो इंसिडेंट मान लीजिए आपको दिया है, उन दोनों के बीच में क्या हुआ होगा आपको ये एज्यूम करना है, थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाना है, उसके बाद आप लिख सकते हैं इन्फेरेंटियल कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चंस।
तो 10 मार्क्स आएंगे यहाँ पे। देखिए लोकल कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट में क्या होगा, 4 क्वेश्चंस ऑफ 1 मार्क ईच, तो एक मार्क के 4 क्वेश्चन आएंगे जो कि नॉर्मल टेक्स्ट का होगा, तो 6 मार्क्स यहाँ पे और 4 मार्क्स वहाँ पे। और वोकेबुलरी यानी कि नॉर्मल जो टेक्स्ट वैसे ही आप समझ लीजिए, तो एक मार्क के 2 क्वेश्चन आएंगे, तो यहाँ पे टोटल 12 मार्क्स आपका हो गया। फिर देखिए note making in appropriate format vocabulary, यानी कि जो नॉर्मल टेक्स्ट होगा वहाँ पे से आपको नोट मेकिंग करना है, तो ये टोटल 8 मार्क्स का होगा। सेक्शन बी देखिए यहाँ पे पहले है factual description of any event और इंसिडेंट और report based on any verbal input provided. तो यहाँ पे दो में से आपको एक का आंसर करना होगा। फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन आएगा, यानी कि किसी चीज़ के बारे में आपको डिस्क्राइब करके लिखना होगा, और रिपोर्ट भी आ सकता है। मान लीजिए आपको कोई इंसिडेंट दे दिया, छोटे से वर्ड्स कुछ दे दिए, उनमें से आपको एक रिपोर्ट बनाना होगा, तो ये आएगा 6 मार्क्स का, दोनों में से आपको एक आंसर करना होगा। फिर देखिए compositions based on a visual and और वर्बल इनपुट, तो कंपोजिशन राइटिंग आएगा आपको, कंपोजिशन आपको लिखना होगा और डिस्क्रिप्शन में आपको दिया होगा, उनमें से आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद देखिए लेटर राइटिंग आएगा। लेटर यहाँ पे बिजनेस लेटर हो सकता है, लेटर टू एडिटर भी हो सकता है और एप्लीकेशन भी हो सकता है, जॉब एप्लीकेशन। तो ये तीन में से आपको लेटर लिखने होंगे, कोई भी एक आएगा। तो सेक्शन बी में आपको टोटल 20 मार्क्स का आंसर करना है। उसके बाद देखिए ग्रामर का पार्ट है, यहाँ पे determinants, tense, modal auxiliary, error correction, dialogue completion, sentence transformation और रीऑर्डरिंग ऑफ सेंटेंसेस। तो यहाँ पे देखिए कुछ में एक एक मार्क्स हैं और दो दो मार्क्स भी हैं। तो यहाँ पे देखिए जो जो एक मार्क्स का क्वेश्चन है वहाँ पे हाफ हाफ होगा, दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, यानी कि दो का आंसर करना है। और जहाँ पे दो मार्क्स है वहाँ पे एक मार्क के दो क्वेश्चन होंगे। तो टोटल ग्रामर में आपको 10 मार्क्स का आंसर करना है। फिर आता है सेक्शन डी। देखिए यहाँ पे कुछ चैप्टर्स होंगे आपके, जो प्रोज हैं वो होंगे the portrait of a lady, landscape of the soul, the ailing planet, the green movements role, my impressions of Assam. उसके बाद पोएट्री में होंगे a photograph, the voice of the rain, childhood और फादर टू सन। यहाँ पे देखिए 1 out of 2 extracts based on poetry from the text for comprehension and appreciation. तो यहाँ पे दो चीज़ें आ सकती हैं, कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन यानी कि नॉर्मल जो टेक्स्ट क्वेश्चन है वो आ सकता है, और 4 क्वेश्चंस आ सकते हैं एक मार्क के शॉर्ट आंसर टाइप, या फिर एप्रिसिएशन यानी कि, अ, कुछ होता है ना आपको थीम वगैरह के रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वैसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, यानी कि एक मार्क का भी क्वेश्चन पूछ सकता है, 4 क्वेश्चन होगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक ही क्वेश्चन पूछे 4 मार्क्स का, तो ये दोनों में से एक आएगा। उसके बाद देखिए 2 out of 3 short answer type questions from the poetry section to test local and global comprehension of the text. तो जिसमें मैंने बताया कि लोकल और ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन यानी कि टेक्स्ट को हो सकता है आप सिर्फ टेक्स्ट से ही आंसर मिल जाए आपको, या फिर थोड़ा सा समझ के उसका मीनिंग को समझ के आपको आंसर करना पड़े। तो ये दो टाइप के क्वेश्चंस में से आपको पूछा जाएगा। तो टोटल 3 क्वेश्चंस होंगे, आपको 2 का आंसर करना है। यहाँ पे देखिए 2 क्वेश्चंस ऑफ 3 मार्क्स ईच, यानी कि दोनों के 3-3 मार्क्स होंगे, तो टोटल 6 मार्क्स हो गए यहाँ पे। 5 out of 6 short answer type questions on the lessons from the prescribed text.
तो छः क्वेश्चंस होंगे, उनमें से आपको पाँच का आंसर करना होगा, जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे, और सभी के दो मार्क्स होंगे, यानी कि टोटल दस मार्क्स के क्वेश्चन होंगे यहाँ पे। One out of two long answer type questions based on the text to test global comprehension and extrapolation beyond the set text. तो ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन आपका टेस्ट करने के लिए और एक्स्ट्रापोलेशन यानी कि जो आपका अंडरस्टैंडिंग है इस चैप्टर से उसके थोड़ा सा ऊपर भी, यानी कि आपको थोड़ा एक एज्यूम करना होगा, मान लीजिए किसी कैरेक्टर के बारे में या फिर चैप्टर के थीम के बारे में, तो कुछ चीज़ें अपने आप से दिमाग लगा के आपको आंसर करना पड़ेगा। तो ये दो चीज़ें हैं, यानी कि ग्लोबल कॉम्प्रिहेंशन और एक्स्ट्रापोलेशन, ये दोनों चीज़ों के ऊपर आपको दो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उनमें से आपको एक का आंसर हो करना होगा। तो ये चीज़ों में से आपको दो क्वेश्चंस आएंगे, उनमें से आपको एक का आंसर करना होगा। और ऑनेस्टली बताऊं, ये थोड़ा सा टफ होगा। टफ यानी कि आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा बस, और कुछ नहीं है, ऐसा नहीं कि कर नहीं पाएंगे आप। तो ये छः मार्क्स का होगा, एक ही बड़ा क्वेश्चन होगा। तो बस इतना ही है। आपको I hope मैंने डिटेल में ये समझा दिया है कि जो जो आएगा। तो मेन मोटो यही है कि ये सब तो आपके जो है क्वेश्चन पेपर में सजा के रखे होंगे, आप तो इन्हें देखकर प्रिपेयर नहीं कर सकते। आपको बस ध्यान में रखना होगा कि ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, तो ऐसे विजुअलाइज करना है कि जब आप कोई भी मान लीजिए चैप्टर पढ़ रहे हैं तो अपने आप एक क्वेश्चन विजुअलाइज कीजिए कि ऐसा क्वेश्चन मान लीजिए आ गया है और आप ऐसे आंसर लिख रहे हैं, तो समझ के पढ़ना पड़ेगा। और ऐसा नहीं कर सकते कि सिर्फ टेक्स्ट में है तो हम यहीं से आंसर कर देंगे। आपको चीज़ें समझना ज़रूरी है, तभी आप उसको सोच के आंसर कर पाएंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें कॉमन तो आएंगी नहीं। तो ये जो चैप्टर्स हैं और ये जो ग्रामर्स हैं, इनमें से कुछ चीज़ों का वीडियो तो मैंने ऑलरेडी बना दिया है इसी चैनल पे, और जो जो बाकी रह गए हैं वो जल्दी वीडियो आ जाएंगे इस चैनल पे। I hope आप सब्सक्राइब करके रखेंगे। तो अभी इस वक्त आपको कौन से चैप्टर्स के नोट्स सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं और कौन-कौन से ग्रामर आपको समझने बाकी है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ताकि मैं उनके ऊपर वीडियोज़ बनाऊँ। तो मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।